Next question four, solve the solve and check your answer. आपको आंसर भी चेक करना और सॉल्व करना है। Okay, twenty four divided by six. अब सिक्स के टेबल में ट्वेंटी फोर कब आता है, काउंट करो जल्दी। सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। सिक्स फोर ज़ा फोर हमारा आंसर हो गया। यहाँ पे हमने ट्वेंटी फोर लिखा, माइनस करेंगे इसको, फोर में से फोर गए ज़ीरो, टू में से टू गए ज़ीरो। अब हमें चेक करना है कि हमारा आंसर सही है या नहीं। चेक your answer आपको क्वेश्चन में दे रखा है तो आपको चेक करना है। अब चेक करने के लिए हमने क्या बताया था, ये डिवीज़र है, ये क्वोशंट है और ये डिविडेंट है। ओके, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर एक फॉर्मूला हम लिख लेंगे, divisor, divisor into quotient, divisor into quotient equal to dividend, equal to dividend आना चाहिए। ओके, इक्वल टू डिविडेंड आना चाहिए। अब डिवीजर क्या है हमारा, सिक्स है, क्वोशंट हमारा क्या है, क्वोशंट क्या है हमारा, फोर है। ओके, अब सिक्स का सिक्स इंटू फोर कितना होता है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, और हमारा डिविडेंड क्या है, ट्वेंटी फोर, मीन्स ये हमारा आंसर करेक्ट है। ओके, ऐसे चेक करना है आपको फॉर्मूला लिखकर। Okay, next sixteen divided by four, four के टेबल में सिक्सटीन कब आता है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ठीक है, फिर अब इसको चेक करना है हमको। चेक कैसे करेंगे हम इसको, डिवीज़र में किसका मल्टीप्लाई करेंगे, क्वोशंट का, डिवीज़र इनटू क्वोशंट। तो क्या आ गया हमारा आंसर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ये डिविडेंट आ गया हमारा। ओके, आपको ऐसे फॉर्मूला लिख के, एक मैंने बता दिया, फॉर्मूला लिख के आपको चेक करना है। Okay, next fifteen divided by ten, ten के टेबल में फिफ्टी कब आता है, टेन टेन ज़ा टेन फाइव ज़ा टेन वन ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, टेन थ्री ज़ा थर्टी, टेन फोर ज़ा फोर्टी, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, टेन फाइव ज़ा यहाँ पे आ गया फिफ्टी, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, ज़ीरो में से ज़ीरो गए, फाइव में से फाइव गए, ज़ीरो। ठीक है, अब फॉर्मूला लगाना है, फॉर्मूला हमने देखा है अभी। ठीक है, divisor, divisor into quotient, Divisor into quotient equal to dividend, equal to dividend. Okay, अब डिवीजर क्या है हमारा? टेन है, ठीक है। क्वोशेंट क्या है? क्वोशेंट हमारा आंसर क्या आया? फाइव आया। टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, तो हमारा ये आंसर सही है, डिविडेंट आना चाहिए। ओके, अब ये वाला twenty one divided by three, ये आपको सॉल्व करना है। एक बार मैं बता देती हूँ, थ्री के टेबल में ट्वेंटी वन कितनी टाइम्स में आता है? थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, माइनस वन में से वन गए ज़ीरो, टू में से टू गए ज़ीरो। अब आपको चेक करना है, चेक आप करोगे, डिवीज़र थ्री है, सेवन क्या है? क्वोशेंट है। ओके, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो हमारा डिविडेंट आ गया। ये आपको चेक करके लिखना है। ओके, क्लियर। इसको क्या बोलते हैं? ये लॉन्ग डिवीजन मेथड है और इसको चेक करने का, आंसर चेक करने का जब आपको बोले तो आपको फॉर्मूला लगाना है, divisor into quotient equal to dividend. Okay.